नमस्कार दोस्तों, सुगम ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है और एक बार फिर मैं हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ। आज का हमारा वीडियो साप्ताहिक समसामयिकी पर आधारित प्रश्नों पर है और इसमें हम लोग 13 दिसंबर 2020 से 19 दिसंबर 2020 के बीच में जो भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम हुआ है उस पर आधारित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, कोरोना संकट के चलते मालदीव की जगह अब कौन सा देश हिंद महासागर द्वीप खेल 2023 का आयोजन करेगा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है मेडागास्कर। कोरोना संकट के चलते मालदीव की जगह अब मेडागास्कर हिंद महासागर द्वीप खेल 2023 का आयोजन करेगा। हालांकि मालदीव ने इन आयोजनों को 2023 की जगह 2025 में कराने का अनुरोध किया था, परंतु आयोजकों ने आयोजन वर्ष के स्थान पर आयोजन स्थल में बदलाव करने का फैसला लिया। इन खेलों की शुरुआत अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने साल 1977 में की थी और इन खेलों में पांच देश श्रीलंका, मॉरिशस, सेशल्स, कोमोरोस व रीयूनियन भाग लेते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, Time person of the year 2020 किसे चुना गया है? यानी 2020 के लिए Time person of the year किसे चुना गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जो बाइडेन और कमला हैरिस। टाइम पत्रिका ने इस बार अमेरिकी चुनाव विजेता जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को पर्सन ऑफ द ईयर के लिए नामित किया है और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस सूची में सातवें स्थान पर रहे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। नितिन गडकरी ने हाल ही में किस राज्य में कोलीबर ब्रिज का उद्घाटन किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बिहार। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बिहार में सोन नदी पर कोलीबर पुल का उद्घाटन किया है। इस पुल की लंबाई डेढ़ किलोमीटर है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 14 दिसंबर 2020 से रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट यानी आरटीजीएस प्रणाली को अब दिन के कितने घंटे के लिए शुरू किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 24 घंटे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 14 दिसंबर 2020 से आरटीजीएस प्रणाली को 24 घंटे के लिए शुरू कर दिया है। यह सुविधा ग्राहकों को सप्ताह के सातों दिन और 24 घंटे उपलब्ध रहेगी। इस सेवा को शुरू करने की बात रिजर्व बैंक ने अक्टूबर में कही थी और इससे पहले आरबीआई एनईएफटी की सुविधा को भी 24 घंटे के लिए शुरू कर चुका है।
अगला प्रश्न देखते हैं, किस तिथि से चेक भुगतान के नियम बदल जाएंगे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है एक जनवरी। ग्राहकों को धोखाधड़ी से बचाने हेतु आरबीआई ने नए सिस्टम को शुरू करने का फैसला किया है। रिजर्व बैंक ने पॉजिटिव पे सिस्टम के नाम से यह सुविधा शुरू की है। यह सुविधा Small Payments Corporation of India द्वारा विकसित की गई है और इसके तहत पचास हज़ार से अधिक के भुगतान के लिए आवश्यक सूचनाओं को फिर से कंफर्म करना पड़ेगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की किस दूरसंचार कंपनी ने उपग्रह आधारित सेवा की शुरुआत की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बीएसएनएल। भारत संचार निगम लिमिटेड ने उपग्रह आधारित सेवा की शुरुआत की है। इसके बाद अब समुद्र में भी नेटवर्क मिल सकेंगे। यह सेवा अमेरिकी कंपनी स्काईलो के साथ मिलकर शुरू की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, डाबर इंडिया लिमिटेड ने हाल ही में किस भारतीय फिल्म अभिनेता को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है अक्षय कुमार। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में शादी समारोह के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य कर दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है गुजरात। अगला प्रश्न देखते हैं, इजराइल ने हाल ही में किस देश के साथ राजनयिक संबंध स्थापित किए हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भूटान। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने राज्य सरकार के कर्मचारियों को ऑफिस में जीन्स व टी शर्ट पहनकर आने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है महाराष्ट्र सरकार। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय सेनाध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को हाल ही में किस देश ने गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सऊदी अरब। अगला प्रश्न देखते हैं, कोरोना के कारण लगे लॉकडाउन के कारण इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की कमी आई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सात प्रतिशत। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में अमेरिका ने किस देश पर रूस से मिसाइल प्रणाली खरीदने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है तुर्की। अमेरिका ने तुर्की पर रूसी मिसाइल एस चार सौ जो मिसाइल प्रणाली है उसको खरीदने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, चीन ने किस देश के साथ मिलकर हाल ही में हवाई युद्धाभ्यास शाहीन का आयोजन किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पाकिस्तान।
आइए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में इजराइल ने अमेरिका की मध्यस्थता से किस देश के साथ संबंधों को सामान्य करने संबंधी सहमति बनाई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है मोरक्को। अगला प्रश्न देखते हैं, पाकिस्तान पर भारत की जीत के उपलक्ष्य में विजय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 16 दिसंबर। भारत की पाकिस्तान पर जीत के उपलक्ष्य में हर साल 16 दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। साल 1971 में हुए भारत पाक युद्ध को उनचास साल हो चुके हैं और इसी तारीख को साल 1971 ईस्वी में पाकिस्तान की सेना ने भारतीय सेना के समक्ष आत्मसमर्पण किया था और इस उपलक्ष्य में पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय युद्ध स्मारक में स्वर्णिम विजय मशाल को प्रज्वलित किया। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के किस प्रख्यात पहलवान का हाल ही में निधन हो गया, वो किस राज्य के थे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है महाराष्ट्र। साल उन्नीस सौ उनसठ में हिंद केसरी से सम्मानित भारत के प्रसिद्ध पहलवान श्रीपति खाचराले का हाल ही में कोल्हापुर के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया। इन्हें महाराष्ट्र की राज्य सरकार द्वारा शिवाजी छत्रपति पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका था। अगला प्रश्न देखते हैं, किस भारतीय फिल्म अभिनेता को केंद्र सरकार ने हाल ही में 22 श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सन्नी देओल। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भारतीय फिल्म अभिनेता व भाजपा सांसद सन्नी देओल को 22 श्रेणी की सुरक्षा उपलब्ध कराई है। सनी देओल पंजाब के गुरदासपुर से भाजपा सांसद हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य की सरकार ने राज्य के लोगों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन देने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बिहार। बिहार की राज्य सरकार ने बिहार की जनता को मुफ्त में कोरोना वैक्सीन उपलब्ध कराने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी है। इसके साथ ही वैक्सीन उपलब्ध होने पर राज्य में से जनता को मुफ्त में देने का रास्ता साफ हो गया है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, युद्धपोत हिमगिरी का हाल ही में कहाँ पर जलावतरण किया गया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है Kolkata. Garden Reach Ship Builders and Engineers ने इसे इस प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत बनाया और यह रडार की नज़रों से बचने में सक्षम भारत का पहला युद्धपोत है। यह पूर्ण रूप से स्वदेशी पोत है और इसकी लंबाई एक सौ उनचास मीटर और भार वहन क्षमता 6670 टन है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश ने हाल ही में Angara A five heavy lift rocket को लॉन्च किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रूस।
अगला प्रश्न देखते हैं, जस्टिस हिमा कोहली हाल ही में किस हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है Telangana high court. Justice Hima Kohli Telangana high court की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है। भारत में वर्तमान में कुल 25 हाई कोर्ट कार्यरत हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का उपाध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है शशि शेखर वेमपति। प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर वेमपति को हाल ही में एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का उपाध्यक्ष चुना गया है। सन 1964 में एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का गठन किया गया था। वर्तमान में कुल सत्तावन देश इसके सदस्य हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्र सरकार ने कोविड 19 के प्रभाव से देश के गरीब व कमजोरों को बचाने हेतु विश्व बैंक से कितने रुपए का ऋण लिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य की विधायिका ने हाल ही में गौहत्या विरोध बिल पास किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है कर्नाटक। अगला प्रश्न देखते हैं, मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है एक सौ इकतीसवां। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा यानी यूएनडीपी द्वारा हाल ही में मानव विकास सूचकांक जारी किया गया। इसमें भारत को एक सौ इकतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। नॉर्वे इस सूचकांक में शीर्ष पर है। अगला प्रश्न देखते हैं, 2021 में आयोजित होने वाले भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह में किस देश के राष्ट्राध्यक्ष मुख्य अतिथि होंगे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ब्रिटेन। अगला प्रश्न देखने से पहले थोड़ी डिटेल जान लेते हैं। भारत में गणतंत्र दिवस के मौके पर किस किसी अन्य देश के प्रमुख को मुख्य अतिथि बनाने की पुरानी परंपरा है और साल 2021 में 26 जनवरी को मनाए जाने वाले गणतंत्र दिवस पर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन मुख्य अतिथि होंगे। भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि बनने वाले यह ब्रिटेन के दूसरे प्रधानमंत्री होंगे। इनसे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में जॉन मेयर भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि बनने वाले पहले ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस किस तिथि को मनाया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 18 दिसंबर। इस साल अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस की थीम री इमेजिनिंग ह्यूमन मोबिलिटी रखी गई। 18 दिसंबर 1990 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा प्रवासी श्रमिकों के अधिकारों व उनके परिवारों के सदस्यों के संरक्षण हेतु एक सम्मेलन का आयोजन किया गया था।
अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश के क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पाकिस्तान। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज मोहम्मद आमिर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। इन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पर मानसिक रूप से प्रताड़ित करने का भी आरोप लगाया है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश को टोक्यो ओलंपिक से बाहर कर दिया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रूस। रूसी खिलाड़ियों को डोपिंग के मामले में ओलंपिक से बाहर किया गया है। साथ ही रूसी खिलाड़ियों पर दो साल का प्रतिबंध भी लगा दिया गया है। हालांकि विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी ने रूस पर चार साल के प्रतिबंध की सिफारिश की थी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश ने हाल ही में अपनी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी वेबसाइट की शुरुआत की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भारत। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने विदेश मंत्रालय की इकोनॉमिक डिप्लोमेसी वेबसाइट का शुभारंभ किया। इसका उद्देश्य भारत की आर्थिक व क्षेत्रीय ताकत का राज्यवार प्रदर्शन करना है। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व स्तर पर स्वच्छ खेल का माहौल सुनिश्चित करने के उद्देश्य से भारत ने विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी को कितने का योगदान दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है एक मिलियन अमेरिकी डॉलर। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने ऊर्जा क्षेत्र में कौशल विकास हेतु कहां पर उत्कृष्टता केंद्र खोलने की घोषणा की? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है गुरुग्राम। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में global visionary of sustainable business and peace award किसने जीता? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रतन टाटा। रतन टाटा को global visionary of sustainable business and peace award दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 111वां स्थान। यह रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी की ओर से जारी की गई है। इसमें कुल एक सौ नवासी देशों की रैंकिंग को शामिल किया गया था। तो ये थे आज के हमारे वीडियो के प्रश्न। हमें उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आए होंगे, और अगर आपको इनमें कुछ सुधार की आवश्यकता लगती है या कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही अगर आपने अभी तक सुगम ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए, जिससे हम आगे जो वीडियो अपलोड करेंगे उनकी जानकारी आप तक सीधे पहुंच सके। तो अब अन्य वीडियो की तरह इस वीडियो में एक प्रश्न आपके लिए दिया गया है और जो इन्हीं प्रश्नों में से है उसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। प्रश्न है, मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन है ए सतानवेवां स्थान, बी एक सौ नौवां स्थान, सी एक सौ ग्यारहवां स्थान, डी एक सौ तेईसवां स्थान। तो प्लीज़ सही उत्तर को कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिए, साथ ही जो भी सुझाव हो वो सुझाव भी दीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।